हलो फ्रेंड्स गूड मॉर्निंग विल्कम बैक टू माई नियू ब्लॉग कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो मॉर्निंग का टाइम है एक साइड मैंने मेथी काटके पका के रख दी है ठंडी करने के लिए और दूसरे साइड में चाय बनने बना देती हो बांकि सब लोगों के लिए बात में बनेगा तो क्यूंकि सुबह अभी सब लोग सो ही रहते तो मैंने सुझा चाय बना लेती हूं तर तक में सब लोग जग जाएंगे और थोड़ा सा ही मेथी का पराटा बना लेती हूं क्यूंकि जो बच्चे हैं मतलब तीजय मेरा बड़ावला बिल्कुल नहीं पसंद करता ऐसे मेथी खाली बनाना पराटे तो उसके लिए पीस के फिर आटा लगाना पड़ता है तो भावी भी कुछ कर रहे थी तो सबी लोग थोड़ा बहुत अपना-पना काम कर रहे हैं तो पीस के रख देंगे और इसके साथ है जितना 파 चल रहा था उससे जगाल तो मुह चल रहा था सबका बात ओर रहे थी क्योंकि रोज होता नहीं और फोन में इत्ती जदा बाते बाते वह नंहीं हो 기 तो कि रोगा मिना कोई मिलता भी करते हैं जिसकी वजह से उनके पास टाइम नहीं होता अधिकतर आने के लिए बस थोड़ा सा वक्त निकाल के आ गए हैं तो सभी लोग मिलके ना यहां पास लगे हुए थे तो अच्छा भी लगता है ना कि अपना काम भी करते रहो बात भी होती रहे सबसे और मम्मी भी जग है ना घर में उतना काम बढ़ जाता है ऐसा नहीं है कि मैं के लिए होती हूँ तो के लिए घर का काम निफट जाता है और चाल लोग हो जाते है ना तो चाल लोग ही घर के काम हों में लगे रहो जितने लोग होते इतना काम भी बढ़ जाता है तो जो काम होता है में सुपह क होता है ब्रेकफास्ट अगर ब्रेकफास्ट बन गयाना तो फिर पूरा घर काम करने में बहुत बगते नहीं लगता और सुब लोग ब्रेकफास्ट कर लें तो उससे भी सदल कुछ हो ही नहीं सकता तो चलिए मच्चों के लिए बन गए हैं पूरियां मांकी का आटा मैं रख दूंगी और इधर भाई ने पीस के भी रख दिया है साथ ही साथ चटनी चटनी में में मिरची डालना मोगल गई थी मैंने पीसा था इसके बाद एद दोपार की क्लिफ है करीब तीन बजे का तो पहले हम लोग कुछ काम था तो बाहर गए हुए थे तीन लोग फिर आयके पीना खाएं और सभी लोगों का खाना पीना अभी करीब करीब होई चुका अंजोबांकी है दलब जो भावी की वहन है वो पराठा बना रहे ही किचन में बाकी सब लोगों का खाना पीना हो चुका है और इसके बाद फिर कहीं जाना है थोड़ा बहुत काम है इसके बाद हम लोग चल दिये हैं तो पहले गए हुए थे कैंटीन भाई के कुछ समान चाहिए था तो उस वाले कैंटीन में अधिकतर समान था ही नहीं थोड़ा बहुत मिला था तो फिर हम लोगोंने खाना पिना आया खाया और क्यूंकि डेड़ बजे बंद हो चाती है फिर चार बजे क जा बागों हुए तो फिर दूसरे कैंटीन में हम लोग जा रहे थे हां पास की तो जोब थोड़े भाइस सवान मिला जब उतने दूर से आहना कुछ नकुस तो लेके ही जाए तो अब हम लोग पहुँच चुके हैं कैंटीन ये दूसरे वाली है तो यहां पास इसमें समान सब था तो मैंने अपने लिए ज्यादा कुछ नहीं लिया बस एक दो चीज लिया बलकि इन लोगों को जो लेना था क्योंकि फिर कार्ड में पैसे भी होने चाहिए तो इन लोगों को चाहिए और फिर लोग ते रोज रोज आएंगे नहीं तो एक दो आइटम से खतम था पर एक लिए सेंपो उसी के लिए तेल तो दो तीन चीज मैंने लिया है और बागी के जितना भी कार्ड में जो भी पैसे था तो इनों लोगों ने पटब दिला दिये हैं कि अब उतने दूर से आना और फिर कुछ ना लेके जाना तो कोई मतलब है नहीं तो ये बाहर रख हैं समान लेकर जो इतना भी शमान लिए हैं एक बार का पहले हम लोग केंटीन से लेके गयते समान तो घर में रखा हुआ है और फिरास्ते से आते आते हैं यहां पास एक स्वाप पड़ती है दिक दूर रोट के किनारे अच्छे चीजे मिलती हैं ऐसा नहीं कि रोट के किना नहीं थी सही थे तो कवर और फिलो जो मिला के करीव 500 कवर गया था और भी कुछ थोड़ा बहुत है चीजे देखे तो यहां से ले सकते हैं कालीन हो गया यह सभी चीजें यहां पास कुछ देख रहा थे तो जो पसंद नहीं आए तो उसको फिर मैंने मना कर दिया कि उसी ज मांगे चलके भावी को कुछ समान लेना था उनको स्वेटर लेना था तो फिर ओ लिए और इसके बाद हम लोग घर आ चुके हैं यह टैडी लिए रास्ते में आते आते वतीज के लिए और यहां पास मस्ती कर रहा है और पूरा समान रख दियें को उन्हों को शेट करना है और इसके बाद है जैसे फोन उठा लो ना तो यह इत्म फोन में देखता रहता है और यहां पास भावी और मम्मी लग गई हैं खाना बनाने में मम्मी हाटा लगा रही है और भावी ने सबजी बनाया सूखी अभी थोड़ा सा निकाल देंगी सूखी और पानी डाल देंग इसके बाद है नेश्ट मॉनिंग की क्लिफ है तो मैं यहां पर सबसे पहले चाय रखी हूं बनने के लिए साथी साथ बिंडी की सबजी और बच्चों को पूरी तो सबजी मैंने थोड़ा सा ही बनाया सिर्फ बच्चों के लिए बाद तो बागी मैं फिर बाद में देखती पानी के सबजी न फ़ाद के सबजी मैं भाद बनागीमा नदेश बनाया घरनाया मैं नहीं बच्छे रिडियो हो सब्सक्राइब राधे हैं बच्छे रेडियो हो गया है हतीनों लोग आपार मस्ती कर रहे हैं और मतलब बच्चे रेडियों इसके बाद मम्मी लगी हुई अपने कामें में कुछ न कुछ और मैं भी आ गई हूँ किचन में तो यहापा सबजी बन गई है आलो की ग्रेवी वाली सुखी सुखी नहीं ग्रेवी वाली और आटा भी बनानी है तो सभी सभी मतलब सब ड्रेक फ़र्ष्ट में हर चीज जिसको जो पसंद आएगा उखा लेंगे और यहां पास पानी रख रहे होंगे बच्चों के लिए तो एक साथ ना मतलब मैंने कैमरा लगा दिया था और सब पुछे समझ में नहीं आ रहा था कि किस टाइम क्या है और सब थोड़ा-थोड़ा काम में अपने अपना लगे हुए थे इस दिन से आई है भावी दो दिन में लोग रही लब जब से आई तब से मैं बरतन और तन जो भी किशन का काम है वह मैंने चोड़ी दिया था यही सब लोग कर रही थी और यहां पास मैं इसको कमरा उठा लेती हुए यू नहीं बदमासी हुए लगता है वह कि रहता है मैं दो पोटे नंपाटी है अमय को अबने कर्दानों कि आपूरा को लीछाई था कहा हुए